रोबर्ट वाडरा इस बार चुनाव लड़ना चाहते हैं जो वोटर इंडियान सिटीजन इनीवन कें कंटेस्ट वो अमिठी से लड़ना चाहते हैं उनको आप तेलंगाने में एड़्जस करते हैं क्योंकि बाकी तो कोई आ नहीं रहा है टिकेट्स का CEC फाइनलाइज करते हैं अगर CEC में अगर फाइनलाइज होकर किसी को भी दे रज़त शर्माजे को भी अगर तलंगाने से लड़वाना है तो हम राजी है एक और ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बाद आपके अदालत में रियबन रेड़ी पर इज़ामा तो सवाल आपका फाइनल वो बात समझाने के लिए राहुल जी कोशिश कर रहा है राहुल जी राम अंदिर वो शिव बगत आपको पता है ना राहुल जी आपकी अदालत में आज मारे महमान है तिलंगाना के मुख मंतरी रिवन्थ रेड़ी आपकी अदालत में अगला जाए आपकी अदालत में तिलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवन्थ रेड़ी पर आरोप है कि ये तुष्टी करण की राजनीती करते हैं रेवन्थ रेड़ी जी ये आरोप बड़े भाई नरेन मोधी जी का है वो कहते हैं कॉंग्रेस का जो मैनिफेस्टो रिलीस किया है ये मैनिफेस्टो की सोच वही है जो आजादी के पहले मुस्लिम लीक का मैनिफेस्टो हुआ करता था मैं हमेशे मैं ये बात कहना चाहता हूं मोधी जी से इस देश में इस सदारी नहीं है क्या? मुसलिं सлять दैश में, कृस्टिं सी दैश में, क्रिश्चियन सिदेश में यह पुरा हिस्सदारी है हार किसी कاع रेफ्लेक्षिंग होtestा हो उसमें Muslim भी होगा, Christian भी होगा, Sikh भी होगा, Hindu भी होगा, आप आप जो Muslim को टिकेट नहीं दिये तो आप पुरा कोई देश काने तोड़ी बनेंगे, तो इसमें Political Exploitation के लिए मोदी जी कुछ नारा लगा थे, तो इसलिए वो कुछ पूरा जो उन्होंने डीटेल में दिया बताया कि एक तो Muslim Personal Law, जो Muslim League का Personal Law अज़ादी के पहले वाला, यह वही है जो 1936 का है, और जो 2024 का Congress का Manifesto है, Muslim League 36 में Muslim ने कहा था Fight Against Majority, वो इस बार के Manifesto में है, 36 में Muslim ने कहा था Special Scholarships and Jobs for Muslims, वो Congress के Manifesto में है राज़े शेर्माजी, वो क्या कहा, वो चोड़ो, Indian Penal Code अलगे, Civil Code अलगे, Penal Code में इंदूस्तान में कोई भी हो, कुछ गुना किये तो उसको punishment के लिए Penal Code है, Civil Code is our practice, भारती जनता पर के कोशिश कर रहे है, Penal Code, Civil Code में कोई फरक नहीं है, Civil Code बदलने के लिए, Uniform Civil Code के बारे में चो कह रहा है न, आज Uniform Civil Code कह रहा है, उसके बाद ULC लाएंगे, Uniform Language Code, उसके बाद UDC भी लाएंगे, Uniform Dress Code, जैसा मोदी जी कह, जैसा शेरवानी पेनो, ये पूरा डालो, कहां से डालेंगे भई, Uniform Dress Code ला ला लिए तो, Civil Code अलेगे, इस देश में चार दरम है, बाकी के बहुत सारे जाती है, हर जाती कुद का, अगर नार्ट इंडिया में शादी किये तो, वडियुकल आके साथ, फेरे लगते हैं, अमरे सौथ में सेम हिंदोस ताली बनते हैं, तिन नार्ट करने का, तो ये अलेगे, मुस्लिम कुबूल कुबूल कहते हैं, शादी के बारे में, क्रिश्टियन वाले चैट्स में और कुछ करते हैं, अब यूनिफर्म सिविल कोड कहां से आएंगे, किसको, क्या, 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 क्या बोलना चाहता है आपको, इंडियाल पीनल कोड सब के लिए, हिंदो, मुसलिम, से क्रिश्टियन कोई भी हो, अगर कुछ गलती किये तो पनिश्मेंट कामन है, मगर सिविल कोड ऐसा नहीं है, यूनिटी आफ दैवसिटी, यूनिए अफ स्टेट्स, अलग-अलग धरम है, अलग-अलग जाती है, ट्राइबल वाले एक प्रैक्टिस करते, आदिवासी लोग कुछ प्रैक्टिस करते हैं, मुस्लिम और कुछ प्रैक्टिस करते हैं, हिंदूस में भी इतने सारे जातियां हैं हिंदूस में, अब हन्रड प्लेस सबकास है, only OBC में, तो हर कास्ट का अलग-अलग प्रैक्टिस है, तो ये सब मिक्स कर देके, एक पलिटिकल सुचूइशन कड़ा कर दे के उसमें से आप फाइदा लेने के लिए कोशिस कर रहा है मुसलिम अपीजमेंट पर कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो मुसलिम तुष्टी करन अपीजमेंट की बात करता है अभी सरकार में भी नहीं है दस साल आप ते आप क्या किये वो बोलो हम लोग तो बहुत साल होगे सरकार से हटके हम तो मुसलमान को कुछ नहीं किये आप क्या निकाला उन लोगों को हम जो दिये आप क्या निकाले वो तो भी बोलो कम से कम हम आपीजमेंट किये out of the way मुसलिम को कांग्रेस पार्टी ने कुछ मदद दिये दस साल अप्रदान मंत्री थे अब क्या क्या रोक के दिखाए एक मंत्री दिये हमारा विकास कहा से है यह आपने का है लेकिन कॉंग्रेस के जो लोग जिनका जिक्री किया था हमने जो कोंग्रेस छोड़कर जा रहे हैं वो यह कहने कि कॉंगरेश से उनको ये प्रॉब्लम है कि अव्योध्या में राम मंदिर बना उसके पक्ष में नहीं बोल सकते, प्रान पतिष्ठा के कारिक्रम में नहीं जा सकते, ये सोच है। लेकि ये तो देखें सज्जे अंडियूपम जैसे लोग… पार्टी को ज्यादा लुक्सा नहीं है, हाँ थोड़ा बहुत दिक्कत आ जाएंगे, मर नया क्राइसिस में लीडर्शिप एमर्ज हो जाएंगे। मतलब नया नया लेडर को कारा कर सकते है। लेकि ये तो सच है ना कि जो प्राण पतिष्ठा का कारिक्रम हुआ उसमें कॉंगेर्स के लोग नहीं गए। संजे निरुपम की बात मैं सुन रहा था, उन्होंने अभी-अभी कॉंग्रेस छोड़ी है। वो ये कह रहे थे हमें इस पास प्राण नहीं है कि जाने दिया जाये ना जाने जाये हमारी आस्था का प्रशन है। लेकिन हर जगा राहुल गांदी भगवान श्री राम का मजाग उड़ाते हैं। वो लोगों से कहते हैं श्री राम जै श्री राम जै श्री राम लगाने से क्या होगा गंटा बजा से क्या होगा तुमको क्या भूखे मर जाओगे तो भूखे के बारे में बोलने के लिए कोशिश करें मोदी जी बाई आप नौकरी दिया बोले तो जै श्री राम कहते हैं दा सब चीजों के लिए आप जैश्री राम, राम मंदर का नाम कितना दिन लेंगे, वो बात समझाने के लिए राहुल जी कोशिश कर रहा है। उतने जोर से मंदिर में नहीं जाते हैं। मैं दो चीज पर आपको कमेंट चाता हूँ, जो देश के लोग की भावना है, जिस तरह से डीमके के लीडर्स ने, उदेनिधी स्टालिन ने, कहा कि सनातन धर्म, डेंगू, मलेरिया की तरह हैं, इसको हम सब को मिलकर सर्वनाश करना है। अभी वो द्रवीडियन मुवमेंट, उनका जैसा मोदी जी किसी के किलाब बोल कर पोलिटिकल अडवांटेज लेने के लिए कोशिश कर रहा है, वो ये आदर्स में उदेनिधी महारन भी और किसी के किलाब बोल कर पोलिटिकल अडवांटेज लेने के लिए कोशिश कर रहा या बारती जनता पार्टी वाले की या डियम के वाले की ए कोई भी ऐसे बातों को इस देश में जगान नहीं है आपके वीडियो मैं देखता हूँ आप जब वो डालने गए तो आपने गौमाता की पूजा की जिस दिन आप आफिस में गए तो आपने वहां भी भगवान की पूजा की आपको तो प्रॉब्लम नहीं है लेकिन उद्र निदी को और ए राजा को क्या प्रॉब्लम है ए राजा कहते हैं कि हम तो राम के खिलाफ हैं हम तो हिंदू के खिलाफ हैं मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं साफ कहना चाहता हूँ, रजयत शेर्मा जी, बाइ प्राक्टिस मैं हिंदू हूँ, मैं गव से कहता हूँ, मैं हिंदू हूँ. इसका मतलब मैं मुस्लिम के किलाफ हूँ, मैं क्रिस्टेन के किलाफ हूँ, मैं और सिख के किलाफ हूँ, ऐसा मैं किसी के किलाफ नहीं हूँ मेरा दरम है मैं मेरा दरम मेरा परिवार मेरा परदादा ने जो सिखाया था मैं वही प्रैक्टिस कर रहा हूँ इसमें क्या गल्ती है वो पर्सनल प्रैक्टिस है वो परिवार के प्रैक्टिस है जब सरकार चलाना है तो आप न्यूट्रल रहना है, सिक्लर रहना है ये थोड़ी बहुत डीमके वालों को भी समझा दीजे आप बराबर समझातो हूं, मिला नहीं, मिले तो जरूर बोलूगा मैं एक लासा वाला में ले सकते हैं वासब आयोध्या में भवे राम मंदिर बन चुका है, क्या आप राम मंदिर के दर्शन करने जाएंगे? जरूर जब मोका मिले तो जरूर जाओंगा, कोई बात नहीं, क्योंकि अजारों साल राम मंदिर वहीं रहेंगे जबी भी मोका मिले मैं तब जाके राम मंदिर दर्शन करूँगा पहले मैं आप लोगों सब को इन्वाइट कर रहा हूँ तेलंगाना में भी राम मंदिर है बद्रा चलम आप लोग वहां पर दर्शन कीजिए